अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम ये सीखेंगे कि लिटरेचर जब हम बच्चों को पढ़ाते हैं तो बच्चों की Creativity कैसे इन्हेंस होती है। जब आप इस यूनिट को पढ़ लेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि लिटरेचर एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है जिससे बच्चों की इमेजिनेशन नर्चर होती है और उनका थिंकिंग प्रोसेस डेवलप होता है और वो अपनी इमेजिनेशन में एक इंटरेस्टिंग और ख़ूबसूरत दुनिया बनाते हैं और वो दुनिया बनानी ज़रूरी है, इसलिए कि ये Creativity के लिए बहुत ही ज़रूरी चीज़ है इमेजिनेशन। नाउ अब हम कंटेंट को देखते हैं कि एग्जैक्टली ये है क्या। हमारे सामने है जनाब imagination and original books. Imagination के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो किताबें हम बच्चों को देने जा रहे हैं वो ओरिजिनल बुक्स हों, आ, वो एक्चुअल बुक्स हों, वो कॉपीड ना हो, उनका पेपर सही पेपर हो और वो कोई प्लेजराइज बुक्स ना हो। सो ओरिजिनल बुक्स का होना बहुत ज़रूरी है ताकि बच्चे इलस्ट्रेशंस को मुकम्मल तौर पे इंजॉय कर सकें और देख सकें। और हम देखते हैं कि इसके अंदर और क्या चीज़ें मौजूद हैं। Encourages student to learn about music and art. छोटे बच्चों की बहुत सी किताबें ऐसी होती हैं जिनमें हमारे पास नर्सरी राइम्स होती हैं या उनके आखिरी आखिरी छोटे छोटे वर्ड्स राइम्स और रिदम में आ रहे होते हैं और बच्चे उसे म्यूज़िक के साथ एंजॉय करते हैं, उसको आर्ट के साथ एंजॉय करते हैं। बुक्स की इलस्ट्रेशन जब देखते हैं तो उनका जी चाहता है ऐसी ही कलर्स फाइंड आउट करें, इन करैक्टर्स को बनाएं और इसको आर्ट की फॉर्म में थ्री डी में पेपर्स के अंदर बनाएं या ड्राइंग्स के अंदर बनाएं। So that is a most important factor in children book कि वो खूबसूरत होनी चाहिए और उसकी इलस्ट्रेशन ऐसी होनी चाहिए कि बच्चे के अंदर आर्ट की Creativity जो है वो उसको इनकरेज कर सकें। Then we have engage in their design and interactivity. जो उस किताबों का डिज़ाइन है उसके अंदर जो करेक्टर प्रेजेंट किए गए हैं वो ऐसे होने चाहिए कि बच्चे उसे इंटरेक्ट कर सकें, उसे समझ सकें, उसको बनाना चाहें या उसे एक्सपेंड करना चाहें और वो बच्चों की इमेजिनेशन को बूस्ट करने चाहिए। Then what we have, we have promote the development of students' internal imagination. बच्चों को लिटरेचर जब हम इंट्रोड्यूस करवाते हैं तो उसका बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि वो अपनी इमेजिनेशन में इस कहानी को चलते हुए देखें जो कि एक्चुअली और most of the time real कहानी नहीं होती, और वो उस कहानी के साथ ख्वाब देखें, उस कहानी के साथ बातचीत करें और अपनी इमेजिनेशन में उस कंटेंट को एक्सटेंड करने की कोशिश करें। सो, इसमें सबसे अहम चीज़ क्या आ जाती है, ज़ीरो से लेके छः साल तक का बच्चा जो कि मिनिमम वर्ड्स पढ़ सकता है, बहुत सिंपल सेंटेंसेस हम उसको सिखाते हैं जब वो चार पाँच साल का होता है। उसके अंदर सबसे अहम चीज़ आती है आपकी इलस्ट्रेशन।
कि किस किस्म की इलस्ट्रेशंस हैं, कैसी इलस्ट्रेशंस हैं, कैसी कलर स्कीम है और किस तरीके से लाइंस को इंटरवीव किया गया है और कैरेक्टर उसके अंदर कैसे उड़ रहा है या चल रहा है। और वही इमेजिनेशन में बच्चा उस कैरेक्टर को नहीं देखता, एक्चुअली उस कैरेक्टर में वो अपने आप को देखता है कि वो इस सीन में खुद मौजूद है और वो इस पूरे एनवायरनमेंट में किस तरीके से इंजॉय कर रहा है। आप इस इलस्ट्रेशन को जब देखेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि इस इलस्ट्रेशन के अंदर बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो बच्चे को बहुत देर तक इस सफ़े को एक्सप्लोर करने में मदद करेंगी और उसकी इमेजिनेशन को बूस्ट करेंगी कि ये लाइट्स कहाँ से आ रही हैं, ये पीले ही रंग की क्यों है, ये सीन क्या चल रहा है और यहाँ क्या हो सकता है, और अगर मैं यहाँ हूँ तो क्या खुश होऊंगा, खौफजदा होऊंगा, इंजॉय करूँगा, एडवेंचर पर जाऊँगा, क्या करूँगा। That is a key point in children literature कि हम उनकी इमेजिनेशन को बूस्ट करके उनको एक Creativity का रास्ता देते हैं जहाँ से वो अपनी क्रिएटिव थिंकिंग प्रोसेस को शुरू कर सकते हैं। Thank you so much student. हम नेक्स्ट स्लाइड में दोबारा मिलेंगे।